हे गाइस तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले netflix की movie spaceman देख के ख़त्म करी और सच बताऊँ यार, ये movie मुझे पसंद आई। मतलब सच में मैंने इस movie को एंजॉय करा। अगर मैं इसकी कहानी की बात करूँ तो ये कहानी याकूब नाम के एक एस्ट्रोनॉट की, जो कि स्पेस में छः महीने से अकेला है और वहाँ पर एक मिशन कर रहा है, लेकिन उसकी लाइफ में सब कुछ उस वक्त बदल जाता है जब उसकी स्पेस शटल में एक क्रीचर आ जाता है। अब ये क्रीचर कौन है, किस तरह का रहता है, क्या ये क्रीचर असलियत में है या नहीं है, ये सब हमें इस movie में देखने को मिलता है। अगर मैं इससे स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो पर्सनली मुझे इस movie का स्क्रीन प्ले पसंद आया है, क्योंकि जिस तरह से ये movie स्टार्ट होती है, अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करती है, हमें कैरेक्टर के साथ इंट्रोड्यूस करा जाता है, उसकी सिचुएशन के बारे में बताया जाता है, बताया जाता है वो किस तरह का इंसान है, कहाँ रह रहा है, किस तरह से रह रहा है, क्या फील कर रहा है, वो सारी चीज़ें इतनी अच्छी तरह हैं कि हमारे स्टार्टिंग से इस movie में कनेक्शन बन जाता है और हम जानना चाहते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है। फिर जिस तरह से ये सीरीज़ आगे movie आगे बढ़ती है, अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करती है, वो सारी चीज़ें देखने में भी मज़ा आता है, क्योंकि इन सारी चीज़ों को इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा और डेवलप किया गया था कि हम पूरे टाइम इस movie में इन्वेस्ट रहते हैं, बोर कहीं भी नहीं होते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और जिस तरह की थीम्स को ये movie टच करती है, जैसे कि लव, लोनलीनेस, वो सारी चीज़ें इतनी इंटरेस्टिंग वे में लिखी गई हैं कि सच में हम कहीं ना कहीं रिलेट कर पाते हैं। स्पेशली वो लोग जो घर से दूर अकेले रहते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा रिलेट कर पाएंगे इन सारी थीम्स के, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। डेफिनेटली ट्विस्ट एंड के नाम पे आपको कुछ भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी जो ट्विस्ट, जो छोटे मोटे ट्विस्ट हैं, वो आप पे इमोशनली इंपैक्ट डालने में कामयाब रहते हैं। स्पेशली जो इस movie का क्लाइमैक्स है, उसने मुझे थोड़ा इमोशनल कर दिया था। डेफिनेटली जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स की, सभी कैरेक्टर्स को इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा और डेवलप किया गया है कि हमारा लगभग सभी कैरेक्टर्स के साथ एक अच्छा खासा कनेक्शन बन जाता है और जो कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स थे वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए हैं। बात करूँ नेगेटिव पॉइंट्स की तो डेफिनेटली इस movie में काफ़ी नेगेटिव पॉइंट्स हैं जिन पर आप चर्चा ये कर सकते हो, लेकिन उन सारी चीज़ों पर मैं बात नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि उन चीज़ों पर बात करके मैं आपका इस movie को देखने का मज़ा ख़राब नहीं करना चाहता हूँ और डेफिनेटली वो सारी चीज़ें काफ़ी आराम से इग्नोर भी हो जाती हैं। बात करूँ एक्टर्स के परफॉर्मेंस की, सभी एक्टर्स का काम अच्छा है, फिर चाहे आप किसी की बात करो, पर्सनली मुझे सभी एक्टर्स का काम पसंद आया है। बात करो डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन अच्छा है, मेरे ख्याल से थोड़ा और बेटर हो सकता था, मतलब गुंजाइश है थी इस movie को थोड़ा और बेटर बनाने के लिए, लेकिन ओवरऑल डायरेक्शन अच्छा है। जो एडिटिंग है वो मुझे पसंद आई है। बात करूँ प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो ओवरऑल मुझे तो ये movie पसंद आई है, मैंने इस movie को एंजॉय करा है। डेफिनेटली ये movie थोड़ी और बेटर हो सकती थी अगर फ्लॉज कम होते, कुछ चीज़ों को एक्सप्लेन किया जाता। डेफिनेट ये movie स्पून फीडिंग नहीं करती है, तो सारी चीज़ें खुद से नहीं बताती है, बहुत सारी चीज़ें ये आप पे छोड़ देती है कि आपको जो लगता है आप वो समझ के चलो आगे। तो उन चीज़ों को अगर एक्सप्लेन किया जाता तो और ज़्यादा इम्पैक्ट आता movie का, क्योंकि movie का एक विजन क्लियर हो जाता। लेकिन हाँ, जिस तरह की थीम्स को एक्सप्लोर करा है उसने मुझ पर तो काफ़ी अच्छे से काम करा है। इसी कारण से मेरी तरफ से ये movie पूरी तरह से रिकमेंडेड है। और अगर आप लोगों ने movie देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये movie कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।